पास्ट में हम लोगों ने ऐसे बहुत सारे केसेस देखे हैं जहां पर लोन की रिपेमेंट ना करने पर बैंक के जो Recovery Agents होते हैं वो बहुत सारी गलत गलत चीजें करते थे, जैसे कि अपने पैसे को रिकवर करने के लिए एक्सीडेंट करवाना या किसी की हत्या करना। पहले बैंक अपना पैसा रिकवर करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती थी, लेकिन अगर आपने बैंक के पास से लोन लिया है और आपने रीपेमेंट लोन का नहीं किया है तो आपको फिक्र करने वाली बात नहीं है, आपके साथ ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, क्योंकि हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कुछ नए रूल्स एंड रेगुलेशन पास किए हैं। तो सबसे पहला नियम यह कहता है कि कोई भी रिकवरी एजेंट किसी को भी पब्लिकली ह्यूमिलिएट नहीं कर सकता है। और दूसरा नियम यहाँ पर यह है कि कोई भी रिकवरी एजेंट आपको सुबह के आठ बजे से लेकर शाम के सात बजे तक ही फोन कर सकता है, उसके बाद कोई भी रिकवरी एजेंट कॉल नहीं कर पाएगा। और तीसरा नियम यह कहता है कि कोई भी एजेंट आपके घर पर विजिट करता है तो इससे पहले उसे इंटीमेशन देना पड़ेगा दो बार कॉल करके। लोन अगर आपने लिया है तो पेमेंट भी आपको ही करना है, कोई भी रिकवरी एजेंट किसी और के पास से अपने पैसे नहीं मांग सकता है, फिर चाहे भाई हो, मम्मी हो, पापा हो या कोई भी हो। और हर बैंक को ये मेंशन करना जरूरी है कि कौन उनके Recovery Agents हैं, और अगर कोई भी बैंक ऐसा नहीं करती है तो आप rbi की वेबसाइट पर जाकर उनकी कंप्लेन कर सकते हैं। आजकल बहुत सारे लोगों के साथ स्कैम हो रहा है और इन्हें कहा जाता है कि आपने बिल का पेमेंट नहीं किया है, बिल का पेमेंट कर दीजिए टाइम पर, नहीं तो आपको ज्यादा पैसे पे करने पड़ेंगे। बेसिकली स्कैम करने का नया तरीका है जहां पर स्कैमर्स टारगेट करते हैं किसी के इमोशन को, किसी के फियर को। स्कैमर्स सबसे पहले आपको टेक्स्ट मैसेज करते हैं जहां पर लिखा होता है कि आपका पेमेंट बाकी है और इस मैसेज के नीचे होता है एक लिंक। और बहुत सारे लोग ऐसे मैसेज का सच मानकर पेमेंट करना शुरू करते हैं और बाद में जब पेमेंट कर देते हैं तो पता चलता है कि यहाँ पर इनके साथ स्कैम हुआ है। देखो, अगर आप लोगों ने इलेक्ट्रिसिटी का बिल नहीं भरा है तो ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, आपके जो बिल का अमाउंट है वो अगले महीने के बिल में ऐड होकर आएगा, कॉमन सी बात है। लेकिन बहुत सारे लोग इस चीज को समझ नहीं पाते हैं और यहाँ पर स्कैम के शिकार हो जाते हैं। तो अगर आपको भी कोई ऐसा मैसेज करता है जहां पर लिखा होता है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल पेंडिंग है, तो इस मैसेज को इग्नोर करो और यहाँ पर किसी भी तरीके का एक्शन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप इस लिंक पर क्लिक करके पेमेंट करते हैं तो अल्टीमेटली लॉस आपका ही होने वाला है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपना erupee लॉन्च कर दिया है और erupee से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। सबसे पहली बात तो यह है कि इंडिया में जितनी भी करेंसीज का इस्तेमाल किया जाता है उसमें से बानवे परसेंट करेंसी जो है वो डिजिटल फॉर्म में है। मतलब इंडिया की बानवे परसेंट करेंसी का इस्तेमाल हम लोग करते हैं गूगल पे, फोन पे, paytm, यूपीआई के थ्रू, नेट बैंकिंग के थ्रू और इन सारे चैनल्स के थ्रू, और बचा हुआ सिर्फ आठ परसेंट पोर्शन ही फिजिकल कैश में कन्वर्टेड है। और हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डिजिटल erupee लॉन्च कर दिया है। इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है वो चाहती है कि पूरी तरीके से इंडिया में डिजिटलाइजेशन हो। और हाल ही में सिर्फ चार बैंक को अप्रूवल मिला है डिजिटल erupee में ट्रांजैक्शंस करने के लिए, लेकिन आने वाले टाइम पीरियड में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हर एक बैंक के लिए लॉन्च करेगी। लेकिन अगर आप डिजिटल erupee को परचेज करते हैं तो इसका सबसे बड़ा नुकसान यह है कि डिजिटल erupee में आपको किसी भी तरीके का इंटरेस्ट नहीं मिलता है। इससे बेटर तो आप ये होगा कि आप अपने पैसे को सेविंग बैंक अकाउंट में रखें और वहां पर कम से कम आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न मिलेगा। क्या आपको ये पता है कि अगर आप ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हैं और आपकी ट्रेन फिफ्टीन मिनट से लेट हो चुकी है, अगर आपकी ट्रेन पंद्रह मिनट से लेट हो चुकी है तो आप आपके टिकट का जितना भी पैसा है वो सारा का सारा पैसा रिफंड करवा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसके लिए आपको फाइल करना होगा टीडीआर।
और इस टीडीआर को आप ऑनलाइन भी फाइल कर सकते हैं और ऑफलाइन यानी कि टिकट विंडो पर जाकर भी फाइल कर सकते हैं। और सबसे खास बात यहाँ पर यह है कि अगर आपकी ट्रेन दुरंतो या शताब्दी है और आपकी ट्रेन लेट हो चुकी है दो घंटे से ज्यादा, तो ऐसे बहुत सारे केसेस में ये भी हुआ है कि रिफ्रेशमेंट भी फ्री में दी गई है। अगर आपने वेरिएबल इंटरेस्ट रेट पर लोन लिया है और मार्केट में इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होती है तो जिस बैंक से आपने लोन लिया है वो आपका इंटरेस्ट रेट जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर देता है। लेकिन इसके अपोजिट अगर मार्केट में इंटरेस्ट रेट कम हो जाती है तो ये जो बैंक्स वाले होते हैं ये आपके इंटरेस्ट रेट को कम नहीं करते हैं। आपको आपके लोन के इंटरेस्ट रेट को कम करवाने के लिए रिटर्न एप्लीकेशन फाइल करना पड़ेगा और बैंक में जाकर सबमिट करना पड़ेगा, तभी ये आपके इंटरेस्ट रेट को कम करेंगे। तो अगर आपने भी कोई होम लोन लिया है जिसके ऊपर वेरिएबल इंटरेस्ट रेट है तो आपको मार्केट के इंटरेस्ट रेट को प्रॉपरली ट्रैक करना है, क्योंकि ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है कि बैंक वाले इंटरेस्ट रेट कम नहीं करते हैं, तो इसकी वजह से बैंक को प्रॉफिट होता है और इसका अल्टीमेट नुकसान जो है वो आपको होता है। अगर मैं आपको कोई कंपनी का नाम दिखाकर ये कहूँ कि अगर आपने इस कंपनी के शेयर्स में छह महीने पहले इन्वेस्टमेंट किया होता तो आपके एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट की वैल्यू आज पांच लाख रुपए होती। और उसके बाद अगर मैं ये कहूँ कि आज भी मैं आपको एक ऐसे शेयर के बारे में बताने वाला हूँ जहां पर इन्वेस्टमेंट कर कर आप इतने ज्यादा रिटर्न कमा सकते हो, तो क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे? क्या आप इन्वेस्टमेंट करेंगे ऐसे किसी शेयर में? मैंने ना बहुत सारे लोगों को देखा है जो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करते हैं, इंस्टाग्राम के पेज को फॉलो करते हैं ट्रेड कॉल्स अचीव करने के लिए। लेकिन मैं आपको एक फैक्ट की बात बताता हूँ, मार्केट में जितने भी टेलीग्राम चैनल हैं जो ट्रेड कॉल प्रोवाइड करते हैं और जितने भी इंस्टाग्राम पेजेस हैं जो ट्रेड कॉल प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पर बहुत सारे तो स्कैमर्स ही होते हैं। ये लोग क्या कहते हैं कि सबसे पहले आपको demat account ओपन करना होगा इनके रेफरल लिंक से, तो demat account ओपन करने के बाद ही आपको ट्रेड कॉल्स देंगे। तो आपको प्रॉफिट हो रहा है नहीं हो रहा है इससे मतलब नहीं है उन लोगों को, क्योंकि इनको मतलब है तो सिर्फ इनके कमीशन से। जितना ज्यादा आप लोग demat account ओपन करके ट्रेडिंग करेंगे उतना ज्यादा इन्हें कमीशन मिलेगा। तो मैं आपको पर्सनली एडवाइस करता हूं कि आपको इन सारी चीजों से दूर रहना है।